गर्मियों का मौसम शुरू हो गया है और गर्मी आते ही हमें कुछ ना कुछ ठंडा ठंडा खाने और पीने का मन करता है, जिससे हमारा दिमाग भी शांत रहे और मन भी खुश रहे। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ अमेजिंग शरबत की रेसिपी, जिसे बनाना भी आसान और पीने में भी स्वादिष्ट। तो चलिए शरबत की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूँ नीलम और neelam's kitchen food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। पहले हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी हेल्दी मिल्क शरबत की रेसिपी।
ये शरबत हम दूध से बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है और गैस को ऑन कर दिया है। इसमें हम एक कप पानी डालेंगे ताकि जब हम इसमें दूध को गर्म करें तो दूध भगोने के तले में लगे नहीं। मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है। आपके घर में जो भी नॉर्मल दूध आता है आप उसी से ये शरबत बना सकते हैं। इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि दूध फुल फैट होना चाहिए। दूध में उबाल आने तक वेट करेंगे। दूध में उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं। दूध को एक बार चला देंगे और दूध को मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकाएंगे। और दूध के किनारे जो ये मलाई पड़ जाती है इसे हम इस तरह से निकाल कर दूध में मिलाते जाएंगे। तो मैंने दूध को दो मिनट पका लिया है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। मैं छः गिलास शरबत बना रही हूँ तो उस हिसाब से यहाँ पर छः छोटा चम्मच चीनी डाल रही हूँ। एक गिलास शरबत के लिए एक छोटा चम्मच चीनी सफिशियंट है। इसमें चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें चीनी डाल दीजिएगा। चीनी को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए और दूध को दो मिनट मीडियम फ्लेम पर पका लीजिए। हमें दूध को रिड्यूस नहीं करना है, बस हल्का सा पकाना है ताकि दूध का टेस्ट अच्छा लगने लगे। तो आप देख सकते हैं कि दूध की क्वांटिटी पहले से हल्की सी कम हो गई है और दूध भी हल्का सा गाढ़ा हो गया है, यानी कि दूध बहुत अच्छे से पक गया है। दूध को हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और दूध को कवर करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक दूध ठंडा हो रहा है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो हम ये दूध टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने ग्राइंडिंग जार लिया है और ये यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स में मैंने पंद्रह बादाम, पंद्रह काजू और पंद्रह से बीस पिस्ता लिया है। अब हम इन्हें ग्राइंडिंग जार में डाल देते हैं और इसका फाइन पाउडर बना लेते हैं। साथ ही हम इसमें हरी इलायची के थोड़े से दाने डालेंगे। मैंने यहाँ पर चार पांच इलायची के दाने निकाल लिए हैं। अब जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसका हम एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें फाइन पाउडर बना लेना है।
इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये हमारा ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। इससे हमारा शरबत बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनेगा। और यहाँ पर ये मैंने एक सेब और एक अनार लिया है। सेब को हम काट लेंगे और अनार के दाने निकाल लेंगे। मैं यहाँ पर सेब का छिलका नहीं हटा रही हूँ क्योंकि इसका छिलका एकदम सॉफ्ट है। आप चाहें तो सेब का छिलका हटा सकते हैं। और सेब को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो मैंने सेब को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये सेब बहुत बड़ा था तो मैंने आधा सेब काटा है और आधा सेब बचा लिया है। और यहाँ पर मैंने अनार के दाने भी निकाल लिए हैं। अब हमारी सारी तैयारी हो गई है और यहाँ पर दूध भी अच्छे से ठंडा हो गया है। मैं दूध को कांच के बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इसमें जब हम शरबत बनाएंगे तो शरबत देखने में बहुत बढ़िया लगेगा। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी रूह अफ़ज़ा, यानी कि अगर चम्मच से देखें तो ये चार छोटा चम्मच रूह अफ़ज़ा है। इससे शरबत का बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। मुझे रूह अफ़ज़ा का टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है, आपको भी अच्छा लगता होगा। तो इसे मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें ये पाउडर डालेंगे जो हमने काजू, बादाम और पिस्ता का पाउडर बना कर रखा है। तो मैं ये सारा पाउडर इसमें डाल देती हूँ। इसे अच्छे से मिला देंगे। ये शरबत बहुत ज़्यादा हेल्दी बनने वाला है। इसे हमने अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें सेब के टुकड़े डालेंगे जो हमने काट कर रखे हैं। साथ ही हम इसमें ये अनार के दाने भी डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। फ्रूट्स आप अपनी पसंद से इसमें और भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप इसमें अंगूर और केला भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा बहुत टेस्टी और हेल्दी शरबत बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे ठंडा ठंडा एकदम चिल्ड करने के लिए थोड़े से आइस क्यूब्स डालेंगे। तो ये हमारा ठंडा ठंडा शरबत सर्व करने के लिए रेडी है। अब हम इसे गिलास में सर्व कर लेते हैं। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ जाए तो उनको आप ये शरबत बनाकर पिलाइए, उनको भी ये शरबत बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप ये शरबत ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये शरबत ज़रूर पसंद आएगा।
अब हम बनाएंगे मस्क मेलन यानी कि खरबूजा का शरबत।
शरबत बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है। इसमें हम बड़े कप से भरकर दो कप दूध डालेंगे। मैंने दूध को अभी गर्म नहीं किया है, ये दूध नॉर्मल टेम्परेचर पर है। और यहाँ पर हमें गर्म दूध नहीं लेना है। हम यहाँ पर तीन छोटा चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। मैंने यहाँ पर वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर लिया है।
इसे विस्कर से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें किसी प्रकार का कोई भी लम्स ना पड़े। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि दूध में लम्स नहीं होना चाहिए। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं कि दूध में बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब हम इसे गरम करेंगे। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई गरम होने के लिए रख दी है। तो हम ये दूध कढ़ाई में डाल देते हैं और दूध को मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट कुक करना है। अब हम इसमें आधा कप चीनी डाल देंगे। चीनी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी इसमें और डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाना है, इसकी कंसिस्टेंसी पतली ही रखेंगे। जैसे जैसे दूध उबलने लगेगा तो आप देखेंगे कि दूध हल्का सा गाढ़ा हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि कस्टर्ड वाला दूध गाढ़ा हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और दूध को कवर करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। दूध को कवर करके ही ठंडा कीजिएगा, नहीं तो दूध के ऊपर मोटी सी मलाई जम जाएगी। तो जब तक दूध ठंडा हो रहा है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पर वन थर्ड कप साबूदाना ले रही हूँ। ये मीडियम वाला साबूदाना है। एक बार साबूदाना को पानी से अच्छे से वॉश करेंगे। साबूदाना एक तरह का स्टार्च होता है, तो इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं धोना है, बस एक दो बार पानी से वॉश कर लीजिए। साबूदाना को हमने धो लिया है। अब हम साबूदाना को 30 मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख देंगे ताकि साबूदाना अच्छे से फूल जाए। 30 मिनट हो चुके हैं और 30 मिनट में ये साबूदाना अच्छे से फूल गए हैं। मैं आपको एक साबूदाना मैश करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, मैं उंगली से इसे मैश कर रही हूँ तो ये बहुत अच्छे से मैश हो रहा है। तो ये साबूदाना बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अब हम इसका पानी निकाल देते हैं। साबूदाना को अभी हम साइड में रख देते हैं। अब मैं यहाँ पर एक छोटा चम्मच सब्जा सीड्स ले रही हूँ। इसमें हम एक कप पानी डालेंगे। ये सब्जा सीड्स बहुत जल्दी फूल कर तैयार हो जाता है और ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इसे हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाएं। 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये सब्जा बहुत अच्छे से फूल गए हैं। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है एक खरबूजा। ये बिल्कुल पका हुआ मीठा खरबूजा है और इसे मैंने पानी से धो लिया है। अब हम इस तरह से चाकू की हेल्प से खरबूजा को दो हिस्से में काट लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये एकदम पका हुआ खरबूजा है। इससे शरबत का टेस्ट बहुत बढ़िया लगेगा। खरबूजे के जो ये दो हिस्से हैं, इनमें से हम एक हिस्से का पल्प बनाएंगे। इसके लिए हम पहले खरबूजे के ये जो बीज हैं इन्हें निकाल देंगे। तो मैंने खरबूजे के बीज निकाल दिए हैं। तो अब आप या तो इसे चाकू की हेल्प से रफली चॉप कर लीजिए या फिर आप इस तरह से स्पून की सहायता से स्कूप आउट करके तैयार कर लें। हमने चम्मच की हेल्प से सारा मेलन निकाल लिया है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
अब हम इसका पल्प बनाएंगे, तो इसके लिए इसे हम मिक्सर जार में डाल देते हैं। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसका हम एकदम फाइन प्यूरी बना लेंगे। तो आप प्यूरी की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये एकदम गाढ़ी है। हमने इसको ग्राइंड करने में बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब हम साबूदाना को बॉयल कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक भगोने में दो कप पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी में उबाल आ गया है, तो अब हम इसमें ये फूले हुए साबूदाना डाल देते हैं। अब हमें साबूदाना को लो टू मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 10 से 12 मिनट पकाना है। अभी आप इस स्टेज पर देखेंगे कि साबूदाना सफ़ेद है और जैसे जैसे ये साबूदाना पकता जाएगा ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगेगा। तो आप इसे मीडियम फ्लेम पर पकाइएगा। बीच बीच में अगर आपको लगे तो लो फ्लेम कर दीजिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप साबूदाना को पकते हुए दिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि साबूदाना ट्रांसपेरेंट दिखने लगा है और मैंने इसे तकरीबन 12 मिनट पका लिया है। तो ये साबूदाना बहुत अच्छे से पक गया है। अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब साबूदाना में जो एक्सेस पानी है इसे हम निकाल देंगे। इसके लिए हम साबूदाना को स्टेनर के ऊपर डाल देंगे और इसका जो एक्सेस पानी है इस तरह से निकाल देंगे। साबूदाना में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है, तो इसके लिए हम इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे। इससे क्या होगा कि जो साबूदाना की कुकिंग प्रोसेस है वो भी बंद हो जाएगी और साबूदाना में से थोड़ा बहुत स्टार्च भी निकल जाएगा। अब हम साबूदाना को थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये साबूदाना ठंडे हो जाएं। अब यहाँ पर हमारा जो कस्टर्ड वाला दूध है ये भी ठंडा हो गया है। जब ये दूध रूम टेम्परेचर पर आ गया था तो मैंने इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। दूध को मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो आप दूध की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये पहले से गाढ़ा हो गया है क्योंकि हमने इसे फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें ये खरबूजे वाला पल्प डाल देंगे जो हमने बना कर रखा है। अब हम इसे विस्कर की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये जो पल्प है दूध में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, शरबत बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है और ये देखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है। मैं इसमें बर्फ़ का इस्तेमाल नहीं करूंगी क्योंकि हमने दूध को पहले ही ठंडा कर लिया है। अब हम इसमें ये सब्जा सीड्स डाल देंगे, साथ ही हम इसमें ये साबूदाना डाल देंगे। ये साबूदाना ठंडे हो गए हैं। अभी ये साबूदाना स्टार्च की वजह से चिपचिपे लग रहे हैं, पर जब हम इसे दूध में मिक्स करेंगे तो ये एकदम खिले खिले हो जाएंगे। अब हम इसे विस्कर से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये साबूदाना एकदम खिले खिले हो जाएं। आप चाहें तो इसे चम्मच से भी मिला सकते हैं। आप जब भी ये drink बनाएं तो आप इसे लंबे समय तक रखें नहीं। आप इसे बनाने के बाद ताज़ा ताज़ा सर्व करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
चार से पाँच घंटे इसे रख सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे समय तक रखेंगे तो ये कड़वा लग सकता है। अगर आप इसे लंबे समय तक रखना चाहते हैं तो सारी प्रिपरेशन पहले कर लीजिए। और ये जो मस्क मेलन प्यूरी है, इसे आप सर्व करते समय मिलाइए। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता डाल देंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालेंगे। मैंने रेड, ग्रीन और येलो कलर की टूटी फ्रूटी इसमें डाल दी है। अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। अगर आपके पास टूटी फ्रूटी नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मेरे पास रखी थी तो मैंने डाल दी है। तो ये हमारा टेस्टी, हेल्दी, रिफ्रेशिंग खरबूजे का शरबत सर्व करने के लिए रेडी है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। अब हम इसे कटे हुए पिस्ता और थोड़ी सी टूटी फ्रूटी से गार्निश करेंगे। summer season के लिए एकदम परफेक्ट drink है और यकीन मानिए ये पीने में भी बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ये शरबत कैसा लगा।
तो दोस्तों, अगर आपको ये शरबत की रेसिपीज पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई।